नमस्कार, मैं हूं अनुपम अनूप, आप देख रहे हैं the Khabardar news. Vidisha जिले में बिजली विभाग के एई विकास शर्मा को भोपाल लोकायुक्त की टीम ने 5000 रुपए की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। ये रिश्वत उन्होंने बिल पास करने के एवज में ठेकेदार अभयराज पचौरी से ली थी। बिजली विभाग के एई के पद पर पदस्थ विकास शर्मा को भोपाल लोकायुक्त की टीम ने रंगे हाथों रिश्वत लेते गिरफ्तार किया। एई विकास शर्मा बिजली विभाग के ठेकेदार अभयराज पचौरी से बिल पास करने के एवज में 5% के हिसाब से रिश्वत की मांग करता था और पैसा एडवांस लेने के बाद ही बिल पास करता था। ठेकेदार ने पहले भी लगभग 2 लाख रुपए बिल पास कराने के एवज में दे दिया था। इस बार भी लगभग 1,14,000 का बिल पास होना था, जिसके बदले विकास शर्मा ने 5000 रुपए की मांग की थी, जिसकी शिकायत ठेकेदार ने लोकायुक्त पुलिस से की और लोकायुक्त की डीएसपी साधना सिंह के नेतृत्व में टीम ने योजनाबद्ध तरीके से घेराबंदी करते हुए रिश्वतखोर अफसर को रंगे हाथों धर दबोचा, जिस पर लोकायुक्त पुलिस ने विभिन्न धाराओं में मामला दर्ज कर लिया है। अधिक जानकारी के लिए आइए देखते हैं vidisha से हमारे रिपोर्टर आशीष सहेले की रिपोर्ट। देखते रहिए the Khabardar news.
Madam MP क्या नाम है आपका मैडम?
साधना सिंह, डीएसपी लोकायुक्त Bhopal.
मैडम MP में कार्रवाई की गई है लोकायुक्त की, क्या किसको गिरफ्तार करा और कितने पैसे लेके गए?
पचौरी इलेक्ट्रिकल्स के अभयराज पचौरी हैं, इन्होंने शिकायत करी थी कि इनके मेंटेनेंस के बिल के भुगतान के लिए यही अजय शर्मा द्वारा रिश्वत की मांग की जा रही है। उसका सत्यापन हमने कराया था, सत्यापन पर वो सिद्ध पाया गया। आज वो शिकायतकर्ता अभयराज से 5000 रुपये की रिश्वत की राशि लेते हुए पकड़े गए हैं।
खबरदार हिंदी न्यूज़ चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए the Khabardar Hindi news channel को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक करें। धन्यवाद।